लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने उम्मीदवारों की चौथी लिस्ट जारी कर दी है। कांग्रेस ने अपनी चौथी लिस्ट में कुल 45 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है, जबकि राजस्थान की नागौर सीट हनुमान बेनीवाल की पार्टी के लिए छोड़ी है। इसमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश समेत कई अन्य राज्य शामिल हैं। लिस्ट के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ वाराणसी सीट पर यूपी कांग्रेस चीफ अजय राय चुनाव लड़ेंगे। इसी तरह से मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh को भी लोकसभा चुनाव के लिए मैदान में उतारा गया है। वे सूबे की राजगढ़ सीट से ताल ठोकेंगे। वहीं यूपी के अमरोहा से दानिश अली को टिकट दिया गया है, जो हाल ही में बसपा से निष्कासित होने के बाद कांग्रेस का हाथ थाम चुके हैं। सहारनपुर से इमरान मसूद को टिकट दिया गया है। कांग्रेस ने महाराष्ट्र के लिए भी उम्मीदवारों की घोषणा की है। सूबे की नागपुर से नितिन गडकरी के सामने विकास ठाकरे चुनावी ताल ठोकेंगे। बस्तर से मौजूदा सांसद दीपक बैज का टिकट काटकर कवासी लखमा को टिकट दिया गया है। इसी तरह से हरिद्वार से हरीश रावत के बेटे वीरेंद्र रावत, नैनीताल से प्रकाश जोशी को उम्मीदवार बनाया गया है। तमिलनाडु के शिवगंगा से कार्ति चिदम्बरम, विरुधुनगर से मणिकम टैगोर को पार्टी ने उम्मीदवार बनाया है। Lok Sabha Chunav 2024 के लिए कांग्रेस ने अपनी चौथी लिस्ट जारी कर दी है। कांग्रेस की चौथी लिस्ट में उत्तर प्रदेश की नौ सीटों पर उम्मीदवारों के नामों का ऐलान हुआ है। उत्तर प्रदेश की वाराणसी सीट से कांग्रेस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने अजय राय को फिर से उम्मीदवार बनाया है। वहीं बसपा से निष्कासित सांसद दानिश अली को अमरोहा से टिकट दिया गया है। इसके साथ ही कांग्रेस ने सहारनपुर से इमरान मसूद, झांसी से प्रदीप जैन, बाराबंकी से पीएल पूनिया के बेटे तनुज पूनिया, देवरिया से अखिलेश प्रताप सिंह को टिकट दिया है। इसके अलावा कानपुर से आलोक मिश्रा, बांसगांव से सदन प्रसाद और फतेहपुर सीकरी से रामनाथ सिकरवार को उम्मीदवार बनाया गया है। उत्तर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय वाराणसी से तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। वहीं वाराणसी से प्रत्याशी बनने के बाद कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि इस भरोसे के लिए कांग्रेस पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का आभारी हूं। सभी पुराने नए कार्यकर्ताओं को एक साथ लेकर चुनावी मैदान में रहूंगा। कांग्रेस नेता ने कहा कि बीते 10 सालों में वाराणसी के बुनियादी मुद्दों को लेकर बनारस के घर घर तक पहुंचना हमारी प्राथमिकता है। वहीं अजय राय ने कहा कि कल को बनारस पहुंचने के बाद सबसे पहले भगवान काशी विश्वनाथ का आशीर्वाद लूंगा। काशी की जनता का प्यार मुझे मिलेगा, इसका पूरा भरोसा है।
कांग्रेस यूपी में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ रही है। इस गठबंधन में प्रदेश की 80 सीटों में से कांग्रेस को 17 सीटें मिली हैं, जिसमें से कांग्रेस ने 9 सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। हालाँकि कांग्रेस ने इस लिस्ट में अभी रायबरेली और अमेठी पर कोई प्रत्याशी घोषित नहीं किया है। कांग्रेस ने अपनी चौथी लिस्ट में उत्तराखंड की नैनीताल, उधम सिंह नगर और हरिद्वार सीट पर भी प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर दिया। कांग्रेस ने नैनीताल, उधम सिंह नगर से प्रकाश जोशी और हरिद्वार से वीरेंद्र रावत को टिकट दिया है।